अध्यक्ष महोदय, आपका बहुत बहुत आभार। मैं भोपाल में रहती हूँ, भोपाल जेल में भी रही हूँ, इसलिए प्रत्यक्षम किम प्रमाणम इस आधार को लेकर के मैंने देखा वहाँ जब मैं थी तब भी और आज की तो और बुरी स्थिति है कि वहाँ डॉक्टर नहीं आते। महिल वहाँ तीन हजार पुरुष कैदी हैं और लगभग डेढ़ सौ महिलाएं हैं, पच्चीस से तीस बच्चे हैं, किंतु उन बच्चों का तो कोई अपराध नहीं है जो एक दिन से लगभग दस से बारह दिन से लेकर के और छह वर्ष तक मां के साथ रहते हैं, परंतु उनके लिए डॉक्टर नहीं है। यदि वो अचानक बीमार पड़ जाते हैं तो बहुत बुरी स्थिति हो जाती है और डॉक्टर उनको नहीं मिलते हैं। दूसरी बात, महिलाओं के लिए भी कोई डॉक्टर नहीं है, यहाँ तक कि महोदय नर्स भी नहीं है कि तत्काल चेक करके प्राथमिक ट्रीटमेंट दे करके उनको भेज सके। दूसरा विषय ये है कि उनको प्रॉपर आहार भी नहीं मिलता। बच्चों को जो विटामिन प्रोटीन्स मिलना चाहिए वो डाइट भी उनको नहीं मिलती है। अगला विषय ये है महोदय कि जब उनको जेल भेजा जाता है, जब किसी को पकड़ लिया जाता है, जाने कब कौन किसको जेल में जाना पड़े पता नहीं होता। राज्य सरकार इस समय वर्तमान में किसी को भी जेल भिजवाती है, फोन करती है और वहां जेलर जैसे ही कोई कोर्ट से बंदी आता है उसको इतना पीटा जाता है, जबकि ये अधिकृत नहीं है मारने के लिए, कोई भी कागजी कार्रवाई कर सकते हैं, परंतु इनको इतना पीटा जाता है। हमारा एक कार्यकर्ता इतना घायल हुआ और अंत में वो आत्महत्या करने के लिए तैयार था, परंतु हमने उसको रोका और मैंने उसको विश्वास दिलाया कि तुम्हारी कार्यवाही की जाएगी। महोदय, कानून का पालन हो, वहां लेडी डॉक्टर आए, नर्स आए और बच्चों की विशेष केयर के लिए कम से कम शिशु स्पेशलिस्ट आए। धन्यवाद महोदय।